नमस्कार फ्रेंड्स, इस टाइम शेयर मार्केट का हालत बहुत ही खराब है। इस टाइम सारे स्टॉक में सिर्फ और सिर्फ लोअर सर्किट ही देखने को मिल रहा है। अगर आप भी चाहते हैं इस गिरता हुआ मार्केट से पैसा निकालना या फिर इस गिरता हुआ मार्केट से मल्टीबैगर्स रिटर्न कमाना, तो आपके लिए सिर्फ और सिर्फ एक ही ऑप्शन है, फार्मास्यूटिकल स्टॉक। क्योंकि आप देख सकते हैं पिछले एक या दो दिन से फार्मा सेक्टर के सारे स्टॉक में तूफानी जैसा तेजी देखने को मिल रहा है। कोई कोई स्टॉक में 15 टू 20 परसेंट का अप मूवमेंट देखने को मिल रहा है सिर्फ और सिर्फ एक दिन में। इसीलिए फ्रेंड्स, ये बिल्कुल सही टाइम है फार्मास्यूटिकल सेक्टर में इन्वेस्ट करने के लिए। इसीलिए आज की इस वीडियो में बात करने वाला हूँ फार्मास्यूटिकल सेक्टर का Bharat immunological and biological corporation limited share के बारे में। बात करेंगे इस कंपनी के बिजनेस के बारे में, इस स्टॉक का लेटेस्ट फंडामेंटल एनालिसिस के बारे में और इसके साथ साथ वीडियो के आखिरी में डिस्कस करेंगे इस स्टॉक के ऊपर मेरा ओपिनियन क्या है, इस स्टॉक को किस किस को बाई करना चाहिए, कब तक होल्ड करना चाहिए और कब इसे सेल करना चाहिए, इसी के बारे में। सो, सारी इन्फॉर्मेशन पाने के लिए वीडियो को बिना स्किप किए देखते रहिए। वीडियो शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट फ्रेंड्स, अगर आप मेरा चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लेना। चलिए शुरू करते हैं आज का video. Bharat immunologicals and biologicals corporation limited mainly ये एक फार्मा कंपनी है और ये कंपनी ड्रग्स एंड वैक्सीन्स का मैन्युफैक्चरिंग एंड डिस्ट्रीब्यूट्स बिजनेस के साथ जुड़ा हुआ है। और फ्रेंड्स, प्रेजेंट टाइम में इंडियन मार्केट में ड्रग्स एंड वैक्सीन का डिमांड बहुत ही ज़्यादा तेज़ी से बढ़ने वाला है, इसीलिए ये स्टॉक में इन्वेस्ट करने का ये सबसे सही टाइम है। Bharat immunologicals and biological corporation limited ये स्टॉक प्रेजेंट टाइम में forty four rupees and eighty five पैसा के आसपास रन कर रहा है और आप देख सकते हैं सिर्फ एक दिन में इस स्टॉक में 19.92% का अप मूवमेंट देखने को मिला है, यानी सिर्फ एक दिन में इस स्टॉक ने 20% का रिटर्न दिया है और पिछले एक महीने में इस स्टॉक ने 93% से भी ज़्यादा रिटर्न दिया है, यानी सिर्फ एक महीने में इस स्टॉक ने अपना शेयर होल्डर्स का पैसा को दो गुना से भी ज़्यादा कर चुका है। इस कंपनी की एसेंशियल्स की बात करें तो इसका मार्केट कैप है 193.66 करोड़ का, एंटरप्राइज वैल्यू है 258.54 करोड़ का, PE ratio and PB ratio present time में जीरो है, फेस वैल्यू है ten rupees per equity share और इसका बुक वैल्यू प्रेजेंट टाइम में है minus three rupees and thirty five paisa पर इक्विटी शेयर। इस कंपनी के ऊपर 77.89 करोड़ का डेट है और इस कंपनी के पास 13.01 करोड़ का फ्री कैश भी है। इसका ईपीएस रेशियो प्रेजेंट टाइम में है minus two rupees and zero three paisa पर इक्विटी शेयर, ROE है जीरो परसेंट और आरओसीई है minus eight point zero eight percent. और प्रेजेंट टाइम में इस स्टॉक का टोटल प्रोमोटर होल्डिंग है 59.25%।
फ्रेंड्स, इस स्टॉक के ऊपर मेरे ओपिनियन की बात करें तो प्रेजेंट टाइम में ये स्टॉक फंडामेंटली बिल्कुल भी सही नहीं है, लेकिन अगर ये कोविड बैक करता है तो आने वाले टू या थ्री मंथ्स में ये स्टॉक आपको हंड्रेड परसेंट मल्टीबैगर रिटर्न दे सकता है। अभी अगर आप गिरता हुआ मार्केट से मल्टीबैगर रिटर्न कमाना चाहते हैं तो अभी आप इस स्टॉक को बाई करने के लिए कंसीडर कर सकते हैं, लेकिन इस स्टॉक को बाई करने से पहले इस स्टॉक के बारे में अच्छा से रिसर्च करें और उसके बाद अपना रिस्क पर ही इन्वेस्ट करें।